रायसेन से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की रिपोर्ट। आज से मां दुर्गा भवानी आएंगी हाथी पर सवार होकर और विराजेंगी नौ दिन के लिए। नवरात्रि में मूर्तियों की तैयारी, विराजेंगी माता रानी। मां दुर्गा की भक्ति का त्योहार नवरात्रि आज से शुरू हो गया है। रायसेन में मूर्तिकार मां दुर्गा की मूर्तियों को अंतिम रूप देने में लगे हुए हैं। वहीं दो साल के लंबे अंतराल के बाद एक बार फिर मूर्तिकारों के चेहरे खिल उठे हैं बड़े ऑर्डर मिलने से। मां की भक्ति का त्योहार नवरात्रि आज से शुरू हो रहा है। नवरात्रि में पूरे देश में मां दुर्गा की भक्ति में भक्त लीन होकर पूजा अर्चना करते हैं, तो वहीं रायसेन में मूर्तिकार मां दुर्गा की मूर्तियों को अंतिम रूप देने में लगे हुए हैं। मूर्तिकार दौलत राम प्रजापति ने बताया है, इस बार मूर्तियों के बड़े ऑर्डर मिलने से हमारे धंधे पानी चल निकले हैं, वरना इससे पहले दो साल तक कोरोना काल में धंधे पानी चौपट हो गए थे, जिसकी वजह से सामने हमारे रोजी रोटी के लाले पड़ गए थे। लेकिन अब बड़ी मूर्तियों के ऑर्डर मिलने से अच्छा लग रहा है। वहीं महिलाएं मूर्तिकार मौसम प्रजापति ने बताया है कि बड़ी खुशी हो रही है, इस बार बड़ी मूर्तियां बनाने का मौका मिला है। विगत दो साल तक मूर्तियां छोटी-छोटी बन रही थी, जिससे कई परेशानियों का सामना करना पड़ रहा था, लेकिन अब बड़ी मूर्तियों के ऑर्डर आने के बाद सब जगह खुशी का माहौल है। मूर्तिकार कहते हैं कि खरीदने वाले सोनू गौर ने बताया है कि मां दुर्गा की भक्ति का त्योहार नवरात्रि में हर तरफ चहलकदमी हो रही है। हर व्यक्ति खुश है, क्योंकि मां दुर्गा की झांकी विगत दो साल से बंद थी, फिर बड़े स्तर पर लगाने का अवसर मिला है। सभी लोग मां दुर्गा की भक्ति में लीन होकर पूजा अर्चना कर रहे हैं। और हम बता दें कि मां दुर्गा इस बार हाथी पर सवार होकर आ रही हैं। रायसेन begumganj से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की रिपोर्ट।